Vande Mataram students, I Madhav from maths Madhav. चलिए मैथ्स की दुनिया में चलते हैं। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? और आज की हमारी जो वीडियो है और हम लोग चल रहे हैं पूरे statistics के सीरीज़ में आगे बढ़ चुके हैं। और यहाँ पर आज जो हमारा क्वेश्चन है, लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि कैसे हम लेस देन टाइप के टेबल्स को सॉल्व करेंगे, ठीक है। लेस देन टाइप के टेबल्स को सॉल्व करने का तरीका हमने बताया था वहाँ पर, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है एक बार जाकर उसे देख लेना। और अभी जिन वीडियो की बात कर रहे हैं हम लोग, वो है मोर देन टाइप का, जैसे आपको कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी आपको गिवन होता है। बच्चों का प्रॉब्लम कहाँ पर होती है, आप Mean Median Mode ये सब मैं मान के चल रहा हूँ कि आपको निकालना आता होगा, ठीक है। अगर आपको Mean Median Mode निकालना आ रहा है तो हम कैसे मोर देन और लेस देन टाइप के टेबल्स को सॉल्व करें। करना कुछ नहीं होता है, सिंपली आपने Mean Median Mode निकालना सीख लिया है तो लेस देन और मोर देन टाइप के टेबल में आपको कुछ चीज़ें करनी होती है। आपको क्लास इंटरवल और आपको फ्रिक्वेंसी बनाना आना चाहिए। और स्टूडेंट, अगर आपको क्लास इंटरवल और फ्रिक्वेंसी गिवन है तो फिर आपको Mean निकालने से कौन रोक सकता है, Median निकालने से कौन रोक सकता है, मोड कौन नहीं निकाल सकता है। क्योंकि आपको Mean Median Mode अगर चाहिए तो आपको एक सिंपल से क्लास इंटरवल देना हो, मिला हो और उसके बगल में एक छोटी सी प्यारी सी फ्रीक्वेंसी दी हो, बस इतनी तो चाहिए ना चीजें, और क्या चाहिए आपको दुनिया में, ठीक। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम यही हो जाती है कि जब आपको लेस देन टाइप या मोर देन टाइप का टेबल गिवन होता है तो उसके सामने कहीं क्लास इंटरवल नहीं गिवन होता है। जैसे ये देखो, ये लिखा है more than or equal to 80, कहीं क्लास इंटरवल दिख रहा है यहाँ पर? क्लास इंटरवल तो कुछ ऐसे 0 टू 10, 10 टू 20, 20 टू 30, इस टाइप की चीज़ों को हम पढ़ चुके हैं क्लास इंटरवल में, लेकिन ऐसा कुछ यहाँ नहीं गिवन है। वही चीज़ मैंने यहाँ भी लिखा है, यहाँ मैंने क्यों लिखा है इस तरीके से, इस तरीके से, वो थोड़ा सा देखना क्या दोनों में डिफरेंस है। मैं यहाँ पे बना रखा है, यहाँ पे मैं चीज़ों को सॉल्व करूंगा, ठीक। यहाँ देखो लिखा more than or equal to 80, फिर more than or equal to 70, मतलब ये तुम्हें मार्क्स गिवन है बच्चों के, और यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट है, मतलब कि 80 या 80 के बराबर, मतलब 80 या 80 से ज्यादा पाने वाले 4 बच्चे हैं, ठीक है। फिर कुछ बच्चे ऐसे हैं जो 70 से या 70 से ज्यादा पाने वाले 6 बच्चे हैं, 60 या 60 से ज्यादा पाने वाले 11 बच्चे हैं, 50 या 50 से ज्यादा पाने 17 बच्चे। जाहिर सी बात है, जब मैं ये बोल रहा हूँ 50 या 50 से ज्यादा पाने वाले, तो 50 पाने वाले भी इधर हैं, 50 से ज़्यादा पाने वाले 60 भी इसमें काउंट होंगे, 70 वाला भी काउंट हो रहा है, 80 वाला भी काउंट हो रहा है, सब ऐड हो रहे हैं ना इसमें। और देखो जब मैं बोलूँगा 0 या 0 से ज़्यादा पाने वाले, इसका मतलब जो 0 पाया होगा और 0 से ज़्यादा पाया होगा, मतलब कि पूरी की पूरी क्लास यहाँ पे इन्वॉल्व हो जाएगी, ठीक है। हर कोई इसमें तो इंक्लूड हो जाएगा ना। मान लो 100 नंबर का पेपर हुआ, मैं और क्लास में 50 बच्चे हैं, तो जाहिर सी बात है बच्चे जीरो से लेकर सौ के बीच में नंबर पाएंगे या सौ भी पा जाएंगे। मैंने अगर लिखा जीरो या जीरो से ऊपर पाने वाले बच्चे, अगर क्लास में पचास बच्चे हैं तो सारे के सारे उसमें काउंट हो जाएंगे फिर, क्योंकि सारे बच्चे तो जीरो से सौ के बीच में ही काउंट होंगे ना। तो यहाँ हमने पूरा काउंट कर लिया। उसमें क्या डिफरेंस है? डिफरेंस कुछ ज़्यादा नहीं है कुछ, बस ध्यान से देखना। मैंने आ, उस more than less than more than के टेबल को मैंने इधर से शुरू किया, more than और equal to zero, more than और इक्वल टू टेन, ठीक है, more than और equal to twenty, more than और equal to thirty, forty, fifty, sixty, seventy, मतलब ऐसे चल रहा है ये zero, ten, twenty, thirty, forty, eighty और इधर से जीरो, टेन, ट्वेंटी, फोर्टी, मतलब इस टाइप से, ठीक है। तो दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, बस आपको कभी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आप ये मत कहो कि सर एट्टी सेवेंटी यहाँ घटते हुए क्रम में था और यहाँ पे टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी बढ़ते हुए क्रम में सीक्वेंस में है, तो हम क्या करेंगे वहाँ पर। और एक चीज़ याद रखो, यहाँ पे कई बार एक चीज़ आता है जो मोर देन और इक्वल टू लिखा हुआ है, कभी लिखते zero and above, ten and above, twenty and above, मतलब बीस या बीस से ज़्यादा पाने वाले, थ्री तीस या मतलब इसके आगे बढ़ते बढ़ाते चले जाओ। जो यहाँ लिखा हुआ ना more than or equal to zero, इसी को हम लिख सकते हैं zero and above. More than or equal to ten, इसी को लिख सकते हैं टेन एंड अबव, ठीक है। तो लैंग्वेज में कंफ्यूज मत होना, इसीलिए मैंने इसको भी लिख दिया। कभी ये लिख करके आ जाए तुम्हें अबव करके, जैसे लेस देन में मैंने बताया था वहाँ बिलो करके आता था, लेस देन एंड बिलो दोनों सेम सेम था, सेम ऐसे above and the more than और equal to same same, clear. अब आइए, अब हमारा जो टारगेट है कि हम क्लास इंटरवल कैसे बनाएं। क्लास इंटरवल ना उधर गिवन है ना इधर गिवन, हम क्या करें। लेस देन में मैंने आपको बताया था जब भी लेस देन या, या बिलो लिखा होता है उसके सामने जो नंबर आपको दिखता है ना इधर, ये वाले जो स्टूडेंट के नंबर्स, ये as a C F treat करते हैं हम लोग, ठीक है। लेकिन यहाँ पे as a C F treat नहीं कर पाते, क्योंकि जब हम फ्रीक्वेंसी निकालेंगे ना और जब फ्रीक्वेंसी के बाद सी एफ का टेबल बनाएंगे तो देखोगे ये जो हम सी एफ मान रहे थे ना, इससे उल्टा कुछ चीज़ें आ जाएंगी वहां पर। तो हम यहाँ पर फ्रीक्वेंसी निकालेंगे और सी एफ भी निकालेंगे। मैंने वहां पे तो मैं इसे मिटा दूं ना एबव वाले को, ये समझ जाना इसको हम एबव के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, बस इसको याद रखना, ठीक है, कहीं अगर ऐसा आ जाए तो। अभी हम लोग यहाँ पे फ्रीक्वेंसी भी निकालेंगे और सी आई फ्रीक्वेंसी और सी एफ का भी कॉलम बनाएंगे, फिर मैच करेंगे क्या ये जो नंबर्स है इससे सी एफ में मैच कर रहा है कि नहीं मैच कर रहा है, ठीक। चलो आइए देखते हैं अब क्लास इंटरवल कैसे निकालना है। मोर देन टेबल, जो मैंने एक डिफरेंस बताया वो याद रखना स्टूडेंट की लेस देन टेबल में जो तुम्हारे नंबर्स गिवन होते हैं इस साइड में फ्रीक्वेंसी वो as a C F treat हो जाती है, बट मोर देन टेबल में थोड़ी प्रॉब्लम होगी, तो उसको ज़रा समझ लो। यहाँ पर क्लास इंटरवल कैसे निकालेंगे। लेस देन टेबल में मैंने कहा था कि लेस देन के आगे जो नंबर्स होते थे उसको हम लोग अपर लिमिट माना करते थे, ठीक है, लेस देन में अपर लिमिट माना करते थे। और मोर देन का टेबल है, ये जो नंबर तुम्हें गिवन है एटी सेवेंटी सिक्सटी, इसे हम लोग क्या मानेंगे, लोअर लिमिट। लेस देन में अपर लिमिट मान रहे थे और मोर देन में लोअर लिमिट, उल्टा है, बिल्कुल याद रखना इस तरीके से। अब हम लिखेंगे कैसे, देखो अगर हम ऊपर से लिखना शुरू करेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा ना ये। हम लोग इसको शुरुआत कहाँ से करते हैं, देखो हमेशा हमेशा जीरो से स्टार्ट करना होता है। पहले यहाँ पर देखो हमें पता है ये सारी जो लिमिट है ये सबके सब लोअर लिमिट है। मोर देन लिखा हुआ इसका मतलब ये सारी की सारी लोअर लिमिट है। मैं बार बार बता रहा हूँ, लेस देन टेबल में ये अपर लिमिट हुआ करती थी, मोर देन टेबल में ये लोअर लिमिट होगी, मोर देन टेबल में ये लोअर लिमिट होगी। क्लियर? हम एक्चुअल में इसको लिखेंगे इसी साइड से, हम उल्टा चलेंगे इसमें, ठीक है, क्योंकि ये टेबल ही उल्टा दिया हुआ है, बड़े से छोटे की तरफ दिया हुआ है। उल्टा इसलिए चल रहे हैं ताकि तुम्हें टेबल जो क्लास इंटरवल बने वो सीधा सीधा सा बने, थोड़ा अच्छा लगे देखने में। वो टेबल तो सीधा ही दिया हुआ है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देखो क्लास इंटरवल कैसे बनाना है। पहले यहाँ पर देखो कितने का गैप सब में दिख रहा है तुम्हें, ये सब के सब लोअर लिमिट्स हैं। अब तुम जब लिखते हो कभी कोई नंबर्स तो देखते हो ना, दो दो नंबर बीच में डैश लगाते हो, डैश लगाते चलते हो, दो दो नंबर्स लिखते हो। इस साइड में लोअर लिमिट होती है और इस साइड में अपर लिमिट होती है, ये तुम्हें पता है। तो इसका मतलब ये सारे जो नंबर्स लिखने हैं हमको ना, वो इस साइड में लिखने हैं, इधर का नंबर हम खोजेंगे। तो पहले इन सारे नंबर्स को एक सीक्वेंस से लिख देते हैं, zero ten twenty thirty forty sixty seventy eighty, यहाँ से शुरू करते हैं, ठीक है। पहले जी अप हाँ, लोअर लिमिट लिखना है zero ten twenty thirty forty fifty sixty seventy eighty, अस्सी तक ही है ना, ठीक है। ये टेबल देखो मैं इधर से लिख रहा हूँ, और ये तो मान लो पहले से एक सीक्वेंस में गिवन है जीरो टेन ट्वेंटी थर्टी, हमें ये देखना थोड़ा आसान रहेगा अगर ऐसा तुम्हें दे दिया। अगर ऐसे दिया हुआ है तो इधर जीरो वाले को पहले लिखना, फिर टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी इस तरह लिखना चले जाना, ठीक। अब हमें अपर लिमिट लिखनी है। देखो अपर लिमिट खोजने का सबसे अच्छा तरीका है, देखो क्लास इंटरवल देखो मैं बना रहा हूँ, यहाँ देखो जरा सब में कितने का गैप तुम्हें दिख रहा है, टेन का गैप दिख रहा है ना। किसी भी दो वैल्यूज को देखो उनके बीच में टेन का गैप तुम्हें दिख रहा है। इसका मतलब कि अगर मुझे इसे सॉल्व करना है तो इन सब के बीच में टेन टेन का गैप होना चाहिए। तो यहाँ तुम्हें पता है अगर टेन का गैप लेना है तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, जीरो टू टेन। और अगर ऐसे भी समझ में नहीं आ रहा है तो ये समझो कि अगर जो नंबर तुम तुम्हें पता है जो पहले क्लास का जो सेकंड नंबर होता है, मतलब अपर लिमिट होती है, दूसरे क्लास की लोअर बन जाती है। क्लियर? पहले क्लास की जो अपर लिमिट होती है दूसरे की लोअर लिमिट बन जाती है, तुम्हें पता है ना? नहीं पता तो मैं थोड़ा सा लिखता हूँ यहाँ पे, zero to ten, ten to twenty, twenty to thirty, ऐसे देखा तुमने ना। पहले क्लास की जो अपर लिमिट है दूसरे की लोअर बन गई, पहले क्लास की दूसरे क्लास की जो अपर लिमिट है अगले क्लास की लोअर बन गई। हर क्लास की अपर लिमिट अगले में लोअर बन जाती है। तो हमें इस क्लास की अपर लिमिट अगर नहीं भी पता है, मान लो हमें नहीं समझ में आ रहा है, हमें पता है कि यहाँ वाली जो लिमिट होगी उसको हम अगले में लिखते हैं, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, टेन होगा ना, तभी तो यहाँ पे टेन लिखा हुआ है और टेन टेन का गैप भी है। तो जीरो से कितना नंबर हम लिखे, टेन का गैप दिखे तो हमें पता है जीरो टू टेन लिखना पड़ेगा हमें, क्योंकि यहाँ टेन का गैप है। तो जीरो टू टेन, फिर टेन, टेन टू ट्वेंटी, क्योंकि हमें पता है जो अपर लिमिट होगी वही लोअर होगी, ठीक है, ट्वेंटी टू थर्टी, तुम्हें पता है अब टेन का गैप है, बट टेन टेन का गैप लिखते चले जाओ, twenty two thirty, thirty to forty, forty to fifty, fifty to sixty, sixty to seventy, seventy to eighty and eighty to ninety, खत्म। अब तुम कहोगे यहाँ एट्टी तक ही है, आपने नाइन्टी लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं, नाइन्टी यहाँ पे काउंट थोड़ी ना होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है ना देखो, more than are equal to eighty, eighty या एट्टी से ज़्यादा, तो एट्टी या एट्टी से ज़्यादा इसमें आ जाएगा ना, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे फ्रीक्वेंसी निकालनी है हमें, फ्रीक्वेंसी कैसे निकलेगी? जब भी ऐसा टेबल हो स्टूडेंट, तो देखो ये जीरो वाली चीज़ को हमने ऊपर से लिखा है ना, तो हम इधर से माइनस करते हुए चलेंगे, इसमें उल्टा ऐसे थर्टी फोर से थर्टी टू, अब ऐसे तो अगर माइनस करोगे ना फोर से सिक्स, तो देखो four minus six minus two आ जाएगा आंसर। हमें माइनस में नहीं चाहिए वैल्यू ना, हाँ तो इधर से नहीं करेंगे हम, हमने देखो इधर की वैल्यू को हमने ऐसे उल्टा लिखा है, जीरो को ऊपर लिखा, फिर टेन को इधर लिखा, फिर ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिफ्टी, मतलब नीचे से लिखते चले गए, ठीक है। तो हम माइनस भी उल्टा करेंगे, थर्टी फोर से माइनस करेंगे कितना, थर्टी टू, थर्टी फोर मैं यहाँ लिख भी दे रहा हूँ, ठीक है, क्या हम माइनस कर रहे हैं ताकि आपको याद रहे। थर्टी टू माइनस कर दिया तो कितना आ गया, टू आ गया। देखो फ्रीक्वेंसी निकल रही है हमारी। फिर अगला थर्टी टू से माइनस करेंगे थर्टी, जो माइनस करते जा रहे एक सीक्वेंस से और जस्ट अगले में लिखते चले जाओ। थर्टी टू माइनस, अब जो नंबर है थर्टी टू, तो थर्टी टू माइनस अगला नंबर क्या है, थर्टी है, तो थर्टी लिख दो, इक्वल टू टू, अगेन टू आ गया, ठीक है। फिर thirty minus twenty seven, thirty minus twenty seven, तो this thirty minus twenty seven equal to three आ गया ये। Twenty seven minus twenty three, twenty seven minus twenty three, ठीक है, equal to four. Clear. Next twenty three minus seventeen, twenty three minus seventeen, इसको माइनस कर दो, कितना आ गया, सिक्स। फिर अगले पे आ जाओ, seventeen minus eleven, seventeen minus eleven, ठीक है, कितना हो गया यहाँ पे, सिक्स। क्लियर। फिर नेक्स्ट, अब इस पे आ रहे हैं, हो गया साइंस है, one two three four five six, तीन बचे अभी। Eleven minus six, eleven minus six equal to फाइव, ये हो गया। Six minus four, six minus four equal to two. अब जैसे इसमें जब हम लोग सी एफ निकालते थे पहला नंबर एज it लिख देते थे ना, अब यहाँ पे क्या करें हम लोग, इसके ऊपर तो कोई नंबर है ही नहीं, तो अगला सबसे ऊपर नंबर फोर है, फोर माइनस कुछ नहीं दिख रहा है हमें, तो इसको एज इट इज हम क्या लिख देंगे, फोर। ठीक है, काम खत्म। तो ये आपकी फ्रीक्वेंसी बन गई। क्या बन गई फ्रीक्वेंसी, देखो two two three four six six five two four, ये आपकी क्या आ गई, फ्रीक्वेंसी आ गई। अब अगर इस टेबल से बनाना होता तो हम इस टेबल में तो कैसे माइनस करते हैं, इसमें देखो नीचे से माइनस करते जाते, बड़े नंबर से छोटे नंबर में। इधर भी हम लोग क्या करेंगे, इधर ऊपर से माइनस करेंगे, क्योंकि यहाँ पे सीक्वेंस क्या बन रहा है, यहाँ पे सीधे सीधे तुम्हें गिवन था, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऊपर से माइनस करो, थर्टी फोर माइनस थर्टी टू ऊपर लिख दो, थर्टी टू माइनस थर्टी वो देखते रहो table, thirty minus twenty seven, twenty seven minus twenty three, twenty three minus seventeen, seventeen minus eleven, eleven minus six, six minus four, six minus four हुआ आखिरी में। अब आखिरी में फोर माइनस कुछ दिख नहीं रहा है, तो ये फोर एज it is वहां पर नीचे लिख दो, दैट इज फ्रीक्वेंसी. क्लियर। अब जरा एक बार ना सी एफ भी निकालते हैं अभी हम लोग, ठीक है। सी एफ क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि खासकर जब आपको कभी भी less than more than type के क्वेश्चंस आते हैं तो आपको जो क्वेश्चन गिवन होता है वो Median में ही ज्यादातर आपको देता है। अदरवाइज अगर आपको मीन भी आ जाता है, Median भी निकालने के लिए आ जाता है या मोड भी आ जाता है, तो आप सिंपल बताओ मुझे कि क्लास इंटरवल अगर आपको दिया हो, आपको क्लास इंटरवल निकालने बनाने आ गया, चाहे वो लेस देन टाइप का टेबल हो चाहे मोर देन टाइप का टेबल हो, अगर आप क्लास इंटरवल बनाना जान गए हो और क्लास इंटरवल के थ्रू तुम फ्रीक्वेंसी निकालना जान गए हो, लेस देन में थोड़ा अलग तरीका था, यहाँ पे थोड़ा सा अलग तरीका है, ठीक है, थोड़ा सा बस चेंजिंग है। अगर तुम फ्रीक्वेंसी निकालना जान गए हो, क्लास इंटरवल एंड फ्रीक्वेंसी तुम्हें गिवन है, तो मीन कौन नहीं निकाल पाएगा, Median कौन नहीं निकाल पाएगा, ठीक है, मोड कौन नहीं निकाल पाएगा। तुम क्लास इंटरवल फ्रीक्वेंसी तो दिया होता है, जब भी तुम सिंपल मीन या सिंपल मोड या Median निकालते हो सिंपल क्वेश्चंस में, वहां पे तुमको क्या गिवन होता है, यही दो चीज गिवन होती है। तुम्हें अगर मीन निकालना होता है, सी आई गिवन होता है, फ्रीक्वेंसी गिवन होती है, तुम एक्स आई का टेबल बनाते हो, F I X I into करते हो, ये तुम्हें पता होगा अगर तुमने वीडियो देखी होगी तो। मोड निकालना होता है तो हम सब देखते हैं सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी कहाँ दिख रही है। Median निकालना होता है तो भी आपको पता है कैसे Median निकलता है। हाँ, Median में सी आई फ्रीक्वेंसी गिवन होता है, तुम सी एफ निकालते हो। अब यहां पर देख लेते हैं एक चीज थोड़ी सी, जैसे हम लोग वहां देखते थे कि लेस देन टाइप टेबल में सामने जो नंबर होता था वही सी एफ हो जाता था। जैसे मान लो जीरो के सामने थर्टी फोर है, ठीक है, तो क्या यहां भी जो नंबर उधर तुम्हें दिख रहे हैं, क्या सी एफ में यहां भी वही नंबर आएंगे? एक बार देख लेते हैं फटाफट। सी एफ निकालना तुम्हें आता है, पहला नंबर हम लोग सी एफ निकालते थे तो एज it लिखते थे, टू लिखते थे, यही करते थे ना। फिर तुम क्या करते थे, इस नंबर से अगले नंबर को ऐड करते थे, टू प्लस टू करते थे तो फोर हो जाता था, ठीक। फिर इस नंबर को फोर को जस्ट अगले नंबर में ऐड करते थे, फोर और थ्री सेवन, सेवन हो गया। फिर इस सेवन को फोर में ऐड करो, इलेवन, यहाँ तक लाओ भाई, इलेवन, इलेवन में सिक्स को ऐड करो सेवनटीन, सेवनटीन में सिक्स ऐड करो ट्वेंटी थ्री, ठीक है, ट्वेंटी थ्री में फाइव ऐड करो ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट में टू ऐड करो थर्टी, और थर्टी में फोर ऐड करो थर्टी फोर। देखो लास्ट नंबर जो आया हुआ है ना टोटल, ये, ये देखो लास्ट वाला टोटल जो स्टूडेंट है वो तो थर्टी फोर है, ये तो दिख रहा है हमें कि टोटल थर्टी फोर है यहाँ पे आखिरी में, वो तो दिख रहा है हमें, क्योंकि यहाँ लिखा है ना more than or equal to zero, zero या जीरो से ज्यादा पाने वाले बच्चे टोटल कितने थर्टी फोर हैं, तो सारे बच्चे इंक्लूड हो गए। आखिरी नंबर सेम आया है। क्या इसमें कहीं पर तुमको देखो टू है यहाँ पे, फोर है, सेवन है, इलेवन है, सेवनटीन, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी, ट्वेंटी, क्या ये सारे नंबर इसमें कहीं दिख रहे हैं? कुछ नंबर तो मैच कर रहे हैं, जैसे ट्वेंटी एट है, ट्वेंटी एट कहीं यहाँ पर है, नहीं दिख रहा है हमें। थर्टी कहीं यहाँ पर है, हाँ थर्टी तो है, ट्वेंटी थ्री कहीं यहाँ पर है, ट्वेंटी थ्री भी है, सेवनटीन भी है, इलेवन भी है, सेवन नहीं है इसमें, फोर, फोर एक जगह पर है, टू है, टू नहीं दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो जब भी तुम्हें मोर देन टाइप का टेबल आया थोड़ा सा अवेयर हो जाना, वहां पे क्लास इंटरवल बनाना है, फ्रीक्वेंसी निकालनी है और इस फ्रीक्वेंसी से तुम सी एफ फाइंड आउट कर लेना। मतलब कि जब भी less than more than type के टेबल के क्वेश्चंस हो तो तुम्हें एक अलग टेबल बनाना पड़ेगा, एक क्लास इंटरवल का और एक फ्रीक्वेंसी का। उसके बाद क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कि तुमसे मीन पूछा जा रहा है या Median पूछा जा रहा है या मोड पूछा जा रहा है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग क्वेश्चन को क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, ठीक है। और आपको क्लास इंटरवल मिल गया, फ्रीक्वेंसी मिल गई, तो फिर क्या ही बात है फिर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और statistics के कुछ और भी क्वेश्चंस के साथ, Mean Median Mode के रिलेशन के साथ, और उस पर कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care, love you to all, good bye.